जी हाँ राशी फल बताने वारी sentences है ये और कौन सी राशी ली गई ये इससे तो मिरी खिलाव से हमीं कुछ जयादा लेना देना नहीं है हमारा जो परपस है यहाँ पर वो इसे भी ये है कि जो sentences राशी फल में इस्तमाल होती हैं English में वो हमारी इस रोज मररा की जिन्दगी में कितनी एहमियत रखती है और अगर ये sentences हमें बोलना आ जाएं तो हमारी English में चारचांद लग सकते हैं तो दोस्तों newspaper को अपना साथी बनाते हैं ऐसा साथी जो हमारी English सिकाने में बहुत ही ज्यादा मदद करता है अलग अलग तरह के sections करेंगे हम और अलग तरह के sections हमें बहुत कुछ सिखाने वाले हैं तो ये sections रिप कर दिए और शेक्षोर के लिए हैं और नीविश्पेबर में आने वाले हरस्करप की ये second video है You will be inclined to shed bad habits in the interest of health A new business can become a turning point in your search for prosperity A business sleep abroad will prove most fruitful So guys let's begin with scientist no.1 sentence number one है you will be inclined to shed bad habits in the interest of health so translation हो जाता है सहत की खादिर आप बुरी आददों को छोड़ने के लिए माइल या फिर इचुक कह सकते हैं इचुक होंगे so दोस्तों सबसे पहले आपको ये करना है कि इसका translation अपने दिमाग में रखें और जैसे translation आपके दिमाग में रह जाता है तो English भी पीछी पीछे चलके आने लग जाएगी so दोस्तों इसी तरह से आप ये sentence तीन चार बार पांच बार दोहरा ले loudly बोल बोल कर जिससे के आपकी speaking में भी improvement आएगा you will be inclined to shed bad habits in the interest of health you will be inclined to shed bad habits in the interest of health इस तरह से आप बोलते रहें और ये sentences आपके दिमाग में बैठ जाएगी और जब आपके ऐसा लगेगा कि sentences में बिना देखे बोल पा रहा हूं तो उसका translation भी आपके दिमाग में खुदबा खुद आने लग जाएगा उसके लिए आपको कोई खास मैरत नहीं करने पड़ेगी बस एक बार English में बोल लें और एक बार Hindi में बोलें फिर एक बार English में बोलें और एक बार Hindi में बोलें अच्छा बूलते वक्त हमें ये मालने नाए कि ये बात हम सामने वाले किसी बंदे से कह रहे हैं तो कल अपना कर लें के सामने आपकिसे बात कह रहा है और उसी अंदाज में कहें एशारय करते के बल्कि उसके तरफ तो दोस्तो इसकी ट्रांसलेशन हो जाती है नया बिजनिस एक सुधारवादी बदलाव यानि कि ऐसा मकाम जहां पर जिन्दगी में बहुत बड़ा बदलाव आता है इसे उर्दो में फैसला कुन मकाम भी कहते हैं ऐसा मकाम बन सकता है आपकी खुशाली की तलाश में तो इस सैंटेंस को भी पहली सैंटेंस की तरह कई बार आप दोरालें इंगलीश में भी और हंदी में भी तो फिर दोनों सैंटेंस ज़शा दिमाग में बैट जाएगी खुँब खुब वह ऐसे ही इक ड्ना है जैसे पने हैं पहली आपने देश से दूर बिजनिस का सफर सबसे जयादा फलदाई साबित होगा अपरोड मींस अपने देश से बाहर या फिर दूर दरास दूर दरास का सफर भी ऐसे भी मेरिंग निकाल सकते हैं तो दोस्तो सेंटेंस वाके में बहुत ज्यादा ईजी है तीन चार बार दोराने पर आपके दिमाग में पूरी सेंटेंस बैठ जाएंगी और जो भी मुश्किल वर्ड्स हैं वो सारे आपके दिमाग में बैठ जाएंगे हमेशा के लिए सो दोस्तो प्रोसेज वही होना चाहिए सिखने का कि आप लाउडली बूल बूल करके इंग्लिश पढ़ते रहें और बिना देखे बूलने की कोशिश करें आप दिखेंगे कि इंग्लिश में तो सुदार हुआ ही हुआ है आपका ट्रांसलेशन भी बहुत ज्यादा मजबूत हो जाएगा और यही सेंटेंस आपकी बाहर की जिंदेगी में साहधा करने वाली हैं जब आप बहर इंग्लिश बोलेंगे तो यही सेंटेंस आपके मुश्षे इसी तरह से निकलने लग जाएंगी दूस्तों इस वीडियो में इतने ही काफी हैं मिलते हैं पिर अगली किसी वीडियो में इस्तिचिव सिर्टिब बाभाइ